वर्डप्रेस की स्पीड को बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? कैशे प्लगइन? जी नहीं, कैशे प्लगइन नहीं है। कैशे प्लगइन है, लेकिन उससे भी अच्छा एक तरीका है। उस तरीके के बारे में मैं आज बात करने वाला हूँ। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं वर्डप्रेस, ब्लॉगिंग, web hosting के Related Videos बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे तरीके के बारे में जिसके थ्रू आपकी जो वेबसाइट की स्पीड है ऑन वर्डप्रेस वो काफ़ी ड्रामेटिकली इम्प्रूव हो जाएगी। जी नहीं, ये कैशे प्लगइन नहीं है। Cache plugin is one of the ways और यूज़ करना ही चाहिए इररिस्पेक्टिव ऑफ कि आप लोग कुछ भी चीज़ कर रहे हो। Cache plugin is a must. And इसके लिए मैंने लाइट स्पीड कैशे प्लगइन का रिसेंटली वीडियो भी बनाया था, जो कि एक फ्री कैशे प्लगइन है, कैसे यूज़ करना है उसको ए टू जेड 2023 के लिए लेटेस्ट ट्यूटोरियल मैंने बनाया था, वो आपको आई बटन पे मिल जाएगा। आज हम लोग एक और तरीके के बारे में बात करने वाले हैं जो कि थोड़ा एडवांस तरीका है, बट जितनी भी पॉपुलर वेबसाइट्स हैं सब उसको यूज़ करती हैं and this is something that you should know कि इसको यूज़ कैसे करना है। अब ये तरीका क्या है? ये तरीका है Code Snippets को ऐड करना instead of using a plugin. इसका एक बहुत बेसिक सा एग्जांपल देता हूँ अभी मैं। फॉर एग्जांपल, स्टार्टिंग में जब मैं नया नया वर्डप्रेस जब मैंने स्टार्ट किया था, I use to have a new plugin for just installing analytics code. Google का आता था, तो I was like कि गूगल का है अच्छा ही होगा, आप फालतू में इतनी कोडिंग करो, इससे अच्छा प्लगइन को डाल दो। But I was horribly wrong. आपको हर चीज़ के लिए प्लगइन नहीं यूज़ करना चाहिए, उसको आप लोग डायरेक्टली अपने हेडर में जाकर के इंसर्ट कर सकते हो। That is way better instead of using a separate plugin to do that. Plugin should be minimal, लेकिन वेबसाइट में फंक्शनैलिटी भी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट बताता हूँ। This is My website. ये जो है ये प्लगइन के थ्रू है। बाकी ये जो साइड बार है ये मैंने कस्टम डाला है। This is custom, this button is custom. And यहाँ पर आपको इमेजेस में जो शेडोज दिख रही होगी ये भी कस्टम कोड के थ्रू ही है। कस्टम Snippets लगाई है मैंने यहाँ पर। एंड जैसे अभी मैं यहाँ पर इसको वापस से करता हूँ inspect, I will go to mobile, मैंने यहाँ पे सी टी ए लगा के रखा है। This, this is also custom. अब अगर यही सारी चीज़ मैं यहाँ पे एक प्लगइन के थ्रू करने की कोशिश करूँगा तो प्लगइन में हो तो जाएगा, लेकिन वो एक एक्स्ट्रा लोड डाल देता है मेरे पेज पे, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें होती है जिसकी शायद से आपको रिक्वायरमेंट नहीं हो। अब यहाँ पर क्योंकि मैंने कस्टम किया है तो मुझे पता है यार मुझे सिर्फ इसकी रिक्वायरमेंट है, तो सिर्फ मैंने इतना ही कोड किया है एंड इसकी वजह से जो मुझे जो पेज स्पीड स्कोर मिलेगा वो काफ़ी अच्छा रहेगा। अब दिस इज़ ऑल्सो स्टिकी, जैसे मैं पेज स्क्रॉल कर रहा हूँ ये स्टिक है यहाँ पर, तो ये भी कस्टम कोड के थ्रू ही है। अब Snippet को कैसे ऐड किया जाए उसके लिए हम लोग एक प्लगइन का यूज़ करेंगे। जी हाँ, यहाँ पर हम लोग एक प्लगइन का यूज़ करेंगे। मैं यहाँ पर डाल देता हूँ WPcode. This is the plugin that we are going to use, WPcode, and इसकी जो रेटिंग्स है 1068 प्लस इसकी रेटिंग्स है ऑलमोस्ट 5 स्टार्स हैं।
एंड इसका पहले मैं आपको फ्री वर्जन यूज़ करके बताऊंगा, then we will go to pro version as well. मैंने यहाँ पर इसका फ्री वर्जन इंस्टॉल कर दिया है। I will go to code snippets. कुछ इस तरह का यहाँ पर आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। लेफ्ट कॉलम से ऐड, हेडर, हेडर, फुटर, ये सब अभी मैं एक एक करके बताऊंगा। पहले तो ये Code Snippets को समझते हैं। कुछ भी कोड अगर मुझे ऐड करना हो तो I will go to add new, then यहाँ पर फिलहाल के लिए I will use this custom code use snippet, and यहाँ पर I will add a new code. For example मुझे मान लो सी एस शैडो ऐड करना हो, शैडो इन माई इमेजेस, ये मैं इसको नाम दे दिया है। अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ से ऐड करना है एक सी एस एस Snippet को। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है लेफ्ट में कि क्या है, H T M L, text, JavaScript, P H P, universal C S S script. ठीक है, तो I will just select C S S snippet and ये रहा मेरा C S S shadow add करने के लिए इमेजेस पे। अब ये कहाँ इंसर्ट होना चाहिए, मैंने इसको ऑटो इंसर्ट करके रखा है कि डायरेक्टली इंसर्ट हो जाए, साइट वाइड पूरे साइट में इंसर्ट हो जाएगा। ये वैसे मैंने ऑलरेडी बना के रखी है एक snippet, this is the C S S shadow snippet, ये एक्टिवेटेड है, यहाँ से मैं देख सकता हूँ दिस इज एक्टिवेटेड. तो if I go to my blog and इसमें हम लोग जाते हैं इसके ऊपर, तो एज यू कैन सी ये यहाँ पर शेडो आ चुकी है। I will go to inspect, ये रहा box shadow content wrap image, ये वाली जो मैंने सी एस एस ऐड करी थी ये वही है। आई गो टू एडिट, ये कंटेंट रैप इमेज, यहाँ पर मैंने सी एस एस ऐड करके रखी। अब अगर मैं इसको बॉर्डर रेडियस 50 कर दूँ तो बॉर्डर रेडियस अभी ये 50 हो गया है, कैश मैंने यहाँ से हटा दिया है। तो मैंने दूसरी भी यहाँ पे कोई Snippets को ऐड किया है, जैसे यहाँ पर शेयर, शेयर का बटन हमें सभी को चाहिए रहता है, तो यहाँ पर कितनी, यहाँ पे 3 Snippets ऐड करी गई है शेयर के लिए। तो एक तो ये है फंक्शन, ये फंक्शन मैंने ऐड किया है पी एच पी Snippet पे जा करके ये फंक्शन ऐड किया है। देन उसके बाद मैंने यहाँ पे सोशल स्टाइल सी एस एस वाला स्टाइल यहाँ पर ऐड किया गया है। ठीक है, इसके बाद मैंने बताया कि इस जो ये वाला जो फंक्शन है जहाँ पे सोशल शेयर का जो फंक्शन है इसको कब कॉल करना है। तो मैंने क्या कहा, मैंने यहाँ पे सोशल शेयर का फंक्शन बनाया, इसको कोड प्रीव्यू पे ये एको सोशल शेयर लिंक्स, इसको कब कॉल करना है, auto insert, insert before content. Now where is my content, I will go back to my blog, ये रहा ये। तो ये जो शेयर की फंक्शनैलिटी है ये इन तीन Snippet से आई है। अब इससे मुझे फ़ायदा क्या हुआ, मुझे कोई भी प्लगइन यूज़ नहीं करना पड़ा है एंड उसकी वजह से जो मेरा पेज स्पीड है वो काफ़ी लाइट रहा है। इसी तरीके से यहाँ पे दूसरे भी Code Snippets मैंने डाले हैं, जैसे लास्ट अपडेटेड ऑन, ये कि कब मेरा आर्टिकल को यहाँ पे लास्ट अपडेट किया गया था, उसके लिए यहाँ पर एक फंक्शन डाला गया है। And again I will go back to my blog, ये रहा, जैसे यहाँ पर ये published on this, last updated on this, इसको मैं थोड़ा सा और यहाँ पे स्पेस वगैरह डाल सकता हूँ। तो इसी तरीके से ये सारे Code Snippets मैंने ऐड किए हैं एंड आपको भी ऐड करने चाहिए। और क्योंकि बहुत सारे Code Snippets हमें नहीं पता रहते हैं। तो यहाँ पर आपको Library भी मिल जाती है। This is the library of code snippets. For example if I want to disable comments तो I can just edit the snippet and ये रहा मेरा Snippet का function and I can just update it और I can just publish it. या फिर अगर if I go to add new, यहाँ पर भी मुझे सारी Library मिल जाती है। फॉर एग्जांपल मुझे डिसेबल ऑटोमेटिक को डिसेबल ऑटोमेटिक अपडेट डिसेबल करनी है, या ग्यूटनबर्ग एडिटर ही अगर मुझे डिसेबल करना है तो वो भी मैं कर सकता हूँ। क्लिक ऑन यूज Snippet, ये ऑटोमेटिकली लोड हो जाएगा मेरे पास Snippet के अंदर। तो ये रहा, ये ऑटोमेटिकली आ गया, इसका कोड भी ऑटोमेटिकली आ गया है पीएचपी। मुझे यहाँ पे सिर्फ इसको एक्टिवेट करके अपडेट कर देना है एंड जो मेरा ग्यूटनबर्ग एडिटर है वो बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ हो जाएगा। सो, मैंने यहाँ पर आपको Snippets एक्सप्लेन कर दिया है, Snippets क्या होता है, कैसे डालना रहता है, कुछ लाइब्रेरीज मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया। Next I will show you conditional logic. For example ये जो social shadow in my images है, मैं यहाँ पे सी एस एस शैडो पे चले जाता हूँ। ये रहा code and this I will enable the logic, I will click show, I will click add new group. और ये जो सी एस एस शैडो है ये कहाँ पे लोड होना चाहिए, मैं नहीं चाहता ये मेरे चेकआउट पेजेस पे लोड हो, तो I will click hide when page URL is checkout वाला जो भी मेरा पेज है, checkout dot P H P, अगर मेरा चेकआउट वाला पेज है तो मैं यहाँ पर ये कर दूंगा। इससे क्या होगा, इससे ये वाली जो कोड है ये लोड नहीं होगा मेरे चेकआउट पेजेस पर, तो जो मेरा चेकआउट पेज है वो लाइट रहेगा। तो what I am trying to do with these logics is कि जो मेरा कोड है वो सिर्फ एक स्पेसिफिक जगह पर ही लोड हो जहाँ पर उसकी रिक्वायरमेंट हो। ऐसा नहीं है कि सोशल शेयर मुझे हर ही पेज पे चाहिए, नहीं, जहाँ पे चाहिए वहाँ पे डालेंगे। एंड यहाँ पे वैसे यूजुअली चेकआउट पे उसकी रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी, पेमेंट इन्फो है, पेमेंट इन्फो पे क्या उसकी रिक्वायरमेंट रहेगी, तो मैं कह रहा हूँ कि चेकआउट पे आप मत डालो। यहाँ I can click show and for for example अगर कोई स्पेसिफिक पेज है जो मुझे चाहिए थैंक यू पेज पे, एक मैंने थैंक यू पेज बना के रखा है, मुझे चाहिए कि यार ये वाला कोड वहाँ पर होना चाहिए, यहाँ मैंने एक लैंडिंग पेज बना के रखा है, उसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़े कुछ और एलिमेंट्स ऐड करें हैं, कुछ नए तरह के मैंने बटन्स ऐड करें हैं उसके ऊपर। तो आई वांट कि वो सी एस एस सिर्फ उसी लैंडिंग पेज पे रहे, तो उसके लिए enable logic show and page U R L is this. तो ये ऑप्टिमाइज करने के लिए काफ़ी हेल्प करेगा for different pages. Now the big question is कि Snippet कहाँ से लाएं। कि ठीक है, यहाँ पर हमें कुछ तो लाइब्रेरीज मिल जाती हैं। अब जैसे सोशल शेयर वाला Snippet था, ये मुझे कहाँ से मिलेगा, ये तो यहाँ पर है ही नहीं। For example I click share, तो ये मुझे कहाँ से मिलेगा। तो अब आपको यहाँ पर यूज़ करना है गूगल। ये रहा गूगल। तो यहाँ पे जैसे कुछ फिफ्टीन यूज़फुल WordPress Snippets हैं, यहाँ से मैंने एक दो Snippets कॉपी किए थे। फॉर एग्जांपल इसमें मैंने अपडेट डेट ऑफ पोस्ट ये वाला कॉपी किया था, शो अपडेटेड डेट। तो what you need to do is just go to Google and type WordPress snippets, और यहाँ पर आपको useful code snippet for WordPress users, बहुत सारे यहाँ पर आपको Code Snippets मिल जाएंगे। जैसे if you want to show popular post without plugin, वो आपको दिख जाएगा। तो whatever you want to do on your WordPress, इसमें एक और हैक भी है। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे डाला है share button on WordPress without plugin, तो I will go to Google. तो ये तीन मुझे लिंक्स मिले हैं, जिसमें से मैंने ये वाला जो है फोर्थ वाला, ये वाला मैंने अपने Website में डाला था। मैंने यहाँ पे प्लगइन बना, वो बनाया था, फंक्शन बनाया था एंड देन उसका स्टाइल बनाया था एंड देन इस फंक्शन को मैंने कॉल कर दिया था जहाँ पर भी उसकी रिक्वायरमेंट रहेगी। Now another big question is कि क्या कोडिंग की नॉलेज इसमें लगेगी। आपको थोड़ी बहुत यहाँ पे कोडिंग की नॉलेज होनी चाहिए इन माई एक्सपीरियंस, ताकि आप लोग बेसिक ट्रबल शूटिंग कर पाओ। लेकिन अगर आपको नहीं है तो आप किसी फ्रीलांसर को भी हायर कर सकते हो। You can find someone from Fiverr, या if you are outsourcing your project, अगर आप वर्डप्रेस डेवलपर हायर कर रहे हो तो उनको बोलो कि भाई आपको ऐसे ही कोड करना है, आपको यहाँ पे plugins नहीं यूज़ करने हैं, this is the way you should go, ऐसे ही आप करो। शेयर वगैरह में यहाँ पे कुछ सिक्योरिटी के ज़्यादा इश्यूज भी नहीं होते हैं, शेयर प्लगइन में क्या ही होगा। तो जो बेसिक चीज़ें हैं उसके लिए प्लगइन आपको नहीं यूज़ करना है, आपको ऐसे ही करना है। Code Snippets का यूज़ करो, मुझे बताओ कि आपने यहाँ पर कहाँ इसको यूज़ किया है, कैसे मैं इसको इनेबल डिसेबल कर सकता हूँ। क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर जो भी एजेंसीज वगैरह हैं जो प्रोजेक्ट्स आपके ले रहे हैं, जो आपकी WordPress Website आपको बना के दे रहे हैं, शायद से वो इसका यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। यहाँ पर आपको थोड़ी सी ज़्यादा टेस्टिंग करनी रहती है। लेकिन आपको उनको बोलना है कि मुझे ऐसे ही चाहिए, plugins मिनिमल होने चाहिए और जो भी मुझे फंक्शनैलिटी चाहिए आप उसके लिए यहाँ पर कस्टम कोड डालो। थोड़ी कॉस्ट ज़्यादा हो जाएगी लेकिन it is absolutely worth it. अब हम लोग बात कर लेते हैं इस प्लगइन की प्राइसिंग के बारे में। जो भी मैंने अभी तक बताया वो सब फ्री वर्जन पे अवेलेबल है। Free version is good for most of the people out there, but for advance users यहाँ पर प्रो वर्जन भी है, pro plus basic. I will recommend pro क्योंकि यहाँ पर सारी जो भी लाइब्रेरीज है वो आपको मिल जाती है। जो भी यहाँ पर आपको ये Code Snippets दिख रही हैं, दीज ऑल, ये सारी आपको फ्री में मिल जाती है if you buy the pro version. नहीं तो फिर फ्री में यहाँ पर आपको ये सारी Snippets आप लोग नहीं यूज़ कर पाओगे। तो एक ये फ़ायदा है। एंड देन दूसरा यहाँ पर Conversion पिक्सल का ऐड ऑन रहता है। Conversion पिक्सल क्या है, will go here, this is conversion pixel. यहाँ पर आपको सिर्फ अपनी फेसबुक पिक्सल की आईडी डाल देनी है। तो if you are using e commerce, तो ई कॉमर्स पे यहाँ पर आपको सिर्फ आईडी डाल देनी है, बाकी और कुछ यहाँ पर ट्रैकिंग वगैरह सेटअप नहीं करना है, ये ऑटोमेटिकली सेटअप हो जाएगा। तो अगर आप लोग ई कॉमर्स यूज़ कर रहे हो तो this is very good for that. Facebook का पिक्सल डाल सकते हो, गूगल की एनालिटिक्स आईडी डाल सकते हो, गूगल का एड्स आईडी डाल सकते हो। That's it, you are all set to go. और पिंटरेस्ट और टिकटॉक भी है यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर एक फंक्शन आता है सेव टू क्लाउड का ऑप्शन। जो भी आपने कोड बनाया है, for example this is the social style button जो मैंने क्लिक किया, जो मैंने बनाया है, तो आई कैन यहाँ पर I can save to library, I can click save to library और देन ये क्लाउड पे सेव हो गया है। तो अब अगर मैं यहाँ पे किसी और की वेबसाइट पे काम कर रहा हूँ तो I can just use this snippet from the cloud that I have uploaded. तो ये एजेंसीज के लिए, डेवलपर्स के लिए काफ़ी यूजफुल फीचर हो जाता है। फॉर एग्जांपल मैं मल्टीपल लोगों की वेबसाइट बना रहा हूँ, अब मैं बार बार उसको कॉपी करूँ, खोलूँ दूसरों की वेबसाइट से, मैंने एक बार इसको यहाँ पे क्लाउड पे सेव कर दिया एंड देन जो मैं दूसरी वेबसाइट्स बना रहा हूँ इस पर प्लगइन मैं डाल दूँगा, अपने अकाउंट से लॉगिन कर लूँगा एंड देन जो भी मेरी Library है, जैसे मैं यहाँ पे Library पे चले आता हूँ एंड then my library, ये जो My Library है यहाँ पर वो सारे कोड्स है जिसको मैंने सेव किया है, तो सेव टू क्लाउड की फंक्शनैलिटी मिल जाती है यहाँ पर प्रो वर्जन में। Then we have revisions. Revisions means कि जो भी मैंने यहाँ पे चेंजेस करे हैं, अगर मुझे पहले वाले वर्जन पे जाना है, फॉर एग्जांपल मैंने चेंज कर दिया, बॉर्डर रेडियस भी इसका चेंज कर दिया, मार्जिन भी चेंज कर दिया। Now if I go down, यहाँ पर आपको दिख जाएंगे कोड रिविजन्स, अभी वाला कौन सा वर्जन है और देन जो पहले जो मैंने अपडेट किया था 23 सेकेंड्स बैक वो कौन सा वर्जन है। I can click compare and then दोनों में से if I want I can select the one. तो रिविजन्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं बेसिकली कि पहले आपने क्या चेंजेस करें वो आपको प्रो वर्जन में मिल जाता है। Now coming on to the bottom line, I think it's a great plugin for most of the users out there. अगर आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक आ रहा है then this is a must use plugin, I must say that. Free version तो है ही, डेफिनेटली फ्री वर्जन आपकी वेबसाइट पे होना चाहिए। या तो खुद सीख लो थोड़ा बहुत कोड करना या hire someone to do that. जितनी भी एस्टैब्लिश्ड वेबसाइट्स है, जितनी भी आप लोग बड़ी बड़ी वेबसाइट्स देख रहे हो आज के टाइम पे जो वर्डप्रेस पे बनी है, they all are using custom codes. सिर्फ प्लगइन पर ही यहाँ पर कोई डिपेंडेंट नहीं रहता है। फ्री वर्जन तो है ही, पेड वर्जन मैं उन लोगों के लिए रिकमेंड करूँगा जो ई कॉमर्स में है या they are running an agency या जो डेवलपर है। So I am using this on all my blogs and I will highly recommend it to you all also. So that is it from my side. अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना for more interesting videos, and I will see you guys in the next one. Good bye.